आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं धारणा सचदेव। देश कोविड टीकाकरण अभियान के अंतर्गत 150 करोड़ टीके लगाने की दिशा में निरंतर आगे बढ़ रहा है। कोरोना वायरस का नया वेरिएंट मिलने से चिंताएँ बढ़ी हैं। आपसे हमारी अपील है कि यथाशीघ्र दोनों टीके लगवाएँ और अन्य लोगों को भी टीके लगवाने के लिए प्रेरित करें। कृपया तीन सरल उपायों का अवश्य पालन करें। मास्क लगाएँ, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, हाथ और चेहरा साफ रखें। कोविड से संबंधित किसी भी जानकारी और मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन नंबर शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह और एक शून्य सात पाँच पर संपर्क करें। अब इस बुलेटिन के समाचार। राज्य मंत्रिमंडल की आज हुई बैठक में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने सभी मंत्रियों से कोरोना संक्रमण की तीसरी लहर की आशंका के मद्देनजर अपने अपने क्षेत्रों और प्रभाव वाले जिलों में संक्रमण से निपटने की तैयारियों की समीक्षा करने को कहा है। गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने बैठक के बाद मीडिया को बताया कि प्रदेश में अब तक सत्तर फीसदी पात्र लोगों को वैक्सीनेशन के दोनों डोज लगाए गए हैं। कल से प्रदेश में वैक्सीन के दूसरे डोज के लिए महाअभियान भी चलाया जाएगा। मंत्रिमंडल ने वन्य जीव संरक्षण अधिनियम में पुनर्वास प्रावधानों में संशोधन करते हुए विस्थापन राशि को 10 लाख से बढ़ाकर 15 लाख रुपए कर दिया है। आज सशस्त्र सेना झंडा दिवस है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने इस अवसर पर सुरक्षा बलों की दृढ़ता और साहस की प्रशंसा करते हुए उनके अनुकरणीय योगदान की सराहना की है। प्रधानमंत्री ने देशवासियों से सुरक्षा बलों के कल्याण कोष में योगदान का आह्वान किया। प्रदेश में भी इस अवसर पर विभिन्न आयोजन हो रहे हैं। प्रदेश में कल पाँच लाख इक्कीस हजार तीन सौ उनसठ लोगों का टीकाकरण किया गया। इन्हें मिलाकर राज्य में अब तक वैक्सीन के नौ करोड़ छह लाख इकहत्तर हजार से अधिक टीके लगाए जा चुके हैं। वहीं प्रदेश में बीते चौबीस घंटों में कोरोना के सत्रह नए मामले सामने आए हैं, जबकि तेरह मरीज संक्रमण मुक्त होकर अपने घर पहुँचे हैं। नए मरीजों में भोपाल के आठ, इंदौर के छह, जबलपुर के दो और छिंदवाड़ा का एक व्यक्ति शामिल है। अब राज्य में सक्रिय प्रकरणों की संख्या एक सौ सैंतीस हो गई है। अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस 10 दिसंबर को है। इस मौके पर मध्य प्रदेश मानवाधिकार आयोग द्वारा आरसीवीपी नरोन्हा प्रशासन और प्रबंधकीय अकादमी भोपाल के लघु सभागार में एक कार्यक्रम आयोजित किया गया है। इसका विषय बाल पोषण अधिकार रखा गया है। समारोह के मुख्य अतिथि राज्यपाल मंगूभाई पटेल होंगे।
राजधानी भोपाल में खेली जा रही चौंसठवीं राष्ट्रीय राइफल शूटिंग चैंपियनशिप 2021 में मध्य प्रदेश राज्य शूटिंग अकादमी के खिलाड़ियों ने अपना शानदार प्रदर्शन करते हुए कल तक तीन स्वर्ण, चार रजत और तीन कांस्य पदकों सहित कुल दस पदक अपने नाम कर लिए। प्रतियोगिता में अब तक प्रदेश के खिलाड़ियों ने बत्तीस पदक जीते हैं। इसके लिए खेल मंत्री यशोधरा राजे सिंधिया ने विजेता खिलाड़ियों को बधाई दी है। तीसवीं राष्ट्रीय वुशु चैंपियनशिप का आयोजन कल से 10 दिसंबर तक भोपाल के भौरी स्थित पुलिस अकादमी में हो रहा है। इसमें 1200 से अधिक खिलाड़ी और अधिकारी शामिल हो रहे हैं। यहाँ की व्यवस्थाओं पर संतोष जाहिर करते हुए राष्ट्रीय वुशु संघ के अध्यक्ष धर्मेंद्र सिंह बाजवा ने कहा कि वे प्रयास करेंगे कि शीघ्र ही भोपाल में अंतर्राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिता का भी आयोजन हो। इस अवसर पर मध्य प्रदेश वुशु संघ के अध्यक्ष एन के त्रिपाठी और अन्य अधिकारी उपस्थित थे। अब कुछ समाचार संक्षेप में। ग्वालियर कलेक्टर ने पंचायत निर्वाचन के दौरान कोविड प्रोटोकॉल का पालन करने के निर्देश दिए हैं। धार जिले में पंचायत चुनाव के मद्देनजर ग्रामीण क्षेत्रों में जन सुनवाई स्थगित रहेगी, जबकि नगरीय क्षेत्रों में जारी रहेगी। रतलाम जिले में त्रिस्तरीय पंचायत चुनावों में कुल सात लाख छब्बीस हजार नौ सौ आठ मतदाता अपने मताधिकार का उपयोग करेंगे। टीकमगढ़ जिले में शांतिपूर्ण और निष्पक्ष त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के उद्देश्य से प्रतिबंधात्मक आदेश प्रसारित किए गए हैं और पन्ना में भाजपा का तीन दिवसीय प्रशिक्षण कल संपन्न हो गया। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। बुलेटिन के अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।